तो हमारे बैक होती है, बैक में दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो अपन देख सकते हैं उनको। यहाँ पे दो छोटे छोटे गड्ढे होते हैं कमर के ठीक, कमर की जो लाइन होती है हमारी, उस लाइन में ठीक दो गड्ढे होते हैं। ये बच्चों के शरीर में देखने को इमीडिएट मिल जाते हैं। तो यदि आप देखकर परीक्षण करना चाहो तो आप देख भी सकते हैं। तो ये गड्ढे प्रॉपर एक लाइन में होना चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए और आइट साइड में इधर उधर नहीं जाना चाहिए। यदि इस प्रकार से वो इधर उधर या ऊपर नीचे होते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, ये समझना चाहिए। तो ये हमारे कमर की पहचान करने के लिए ये दो जो गड्ढे होते हैं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होते हैं। इसको मतलब मैं जो ट्रीटमेंट करता हूँ उसमें मर्म पॉइंट कहते हैं, तो वो मैं यहाँ पे प्रेस करके वो आइडिया मुझे आता है, मैं कर लेता हूँ और कई लोगों के मैंने बैक पेन को ठीक किया हुआ है। लेकिन बैक पेन कैसा हो, और ये जो आज का मेरा वीडियो है कि वो किस प्रकार का बैक पेन को ठीक करेगा। बैक पेन मीन्स एकदम नेचुरल बैक पेन, ऐसा ना हो कि किसी का एक्सीडेंट हुआ हो और उसके द्वारा बैक पेन आया हो, या कोई झाड़ पेड़ से गिरे हैं आप और उसके वजह से आया, या किसी प्रकार की चोट लगी है उसके वजह से बैक पेन आया है, वैसा नहीं। एकदम नेचुरली मतलब सामान्य तरीके से उम्र हो जाने के वजह से, किसी प्रकार की शारीरिक कमजोरी आने के वजह से, या महिलाओं में जैसे डिलीवरी होने के बाद जो कमजोरी आती है उसकी वजह से बैक पेन आता है। ऐसे तमाम प्रकार के जो प्रकार से जो बैक पेन आता है उसके लिए मेरा ये वीडियो आज का आपके लिए बहुत लाभप्रद है। तो इसमें करना कुछ नहीं है, आप जैसे कि योग विज्ञान में मरकट आसन है, तो मरकट आसन के तीन प्रकार हैं। वो तीन प्रकार को प्रॉपर तरीके से एक एक आसन को 10-10 बार करना है। ये पूरा मतलब मैं जो भी ये यहाँ पे बता रहा हूँ ये गतिमय है, गतिमय मतलब उसको गति के द्वारा करना होता है। जहाँ पे होल्ड करना हो वहाँ होल्ड करना है, बाकी गति के द्वारा करना है, जिससे हमारे जो शरीर के नर्वस सिस्टम है वो थोड़े, जब कहीं किसी को टेंशन आ गया हो तो वो टेंशन रिलीज हो सके, तो उससे रिलीज होने से हमारा बैक पेन ठीक हो जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो इस प्रकार से पहले लेट जाइए, ये दोनों हाथ समांतर रख लीजिए, दोनों घुटनों नितंब के पास एड़ी ला लीजिए और किसी भी एक साइड में देखिए ऐसे, तो उसी के ठीक अपोजिट साइड में दोनों पैर को ऐसे कर दीजिए। तो इस प्रकार से होल्ड रखें 5-6 सेकंड, फिर सेम अपोजिट एरिया ऐसे करें। तो ये हुआ मरकट आसन का पहला। तो इसको 10 बार करना है, 10 बार इस प्रकार से कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूं आपको। ये, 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 इसमें आपको मैंने बताया है 5 से 6 सेकंड होल्ड रखना, तो उतना आप रखिए। अब इसी का दूसरा पोस्चर है कि ये जो दोनों घुटने हमारे, इनके बीच में इतना जो है ये दोनों हील से लेकर घुटना तक इसका मेजरमेंट आना चाहिए। बोले तो यहाँ से हम ये देखते हैं तो ये ऐसे ऐसे करके मेजरमेंट कर लीजिए, ये तो आप ठीक इसी पोजीशन में ऐसे आके वन साइड देख के ये ऐसा भी 10 बार करना है। अब इसी का तीसरा पोस्चर है, ये पैर को उठाया, ये हैंड इधर साइड में रखा रहना चाहिए, ऐसा पहले देख लेना, फिर उसके बाद इसको ले जाके इस हैंड से आप उंगला को पकड़ सकते हैं, अंगूठा को पकड़ सकते हैं। इसमें 5 से 6 सेकंड तक होल्ड रखना है। फिर ऐसे ला लो, फिर ये लेके जाओ और इसको भी सेम ऐसे रखना, ये पूरा प्रॉपर इस तरीके से देखना है, ये और ये दूसरा और देख लो, ऐसे ऐसे करके ये ऐसे पकड़ना। तो ये मरकट आसन के 3 प्रकार हैं, इनको इस प्रकार से करना है। अब दूसरा आता है उत्तान पादासन। उत्तान पादासन इसलिए है जरूरी, उत्तान पादासन में ये जो हमारे पैर होते हैं इनको हम एक जगह पे 45 डिग्री में होल्ड रखते हैं। तो होल्ड रखने से क्या होता है, हमारी कमर जो है स्ट्रांग होती है, क्योंकि अब ये पैरों का जो वजन है, हम वजन को हमने होल्ड किया हुआ है। होल्ड किया हुआ है मतलब यहाँ की जो नर्व है वो स्ट्रेंथ ले रही है। तो ये है इसका पर्पस। तो इसको ऐसे 45 डिग्री में कितनी देर तक आप होल्ड रख सकते हो, ऐसे होल्ड रखना। तो ये हुआ। अब दूसरा है पवन मुक्तासन। पवन मुक्तासन किसी को गैस होती है उससे भी ठीक है, गैस भी ठीक होती है, और भी बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन हम तो आपको सिर्फ बैक पेन के लिए बता रहे हैं। तो ये ऐसे रख लीजिए, ऐसे रखने के बाद पवन मुक्त आसन का जो पोस्चर है वो इस प्रकार से होता है, ये इस प्रकार से। तो इसको हमको कमर दर्द को ठीक करने के लिए इसको हमें गतिमय तरीके से करना है। तो गतिमय तरीके से कैसा होगा, ये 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 ये, आप ये 10 बार करने का और सेम उसी तरीके से साइड बाय साइड भी करना है। 1 2, इस प्रकार से ये भी 10 बार करना है। तो ये सिर्फ 3 आसन, ये 3 आसन से आप आपकी कमर दर्द को पूर्ण तरीके से ठीक कर सकते हो। और जिसको ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है तो इसको कंटिन्यू करो। और मैं जो बोला हूँ इसमें बोल रहा हूँ कि 5 मिनट में ये ठीक कर देगा आपका बैक पेन। तो इसे ध्यान से कीजिए और तिल का तेल से बैक को हल्का तिल का तेल को गर्म करके बैक में ये जो दो छोटे छोटे गड्ढे हैं, ये गड्ढे के आसपास हल्के हाथ से मालिश करते रहें। इससे धीरे धीरे आपका जिस भी प्रकार का कमर का दर्द होगा वो ठीक हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर दूसरे वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।